20 साल पहले Rajasthan में एक संगठन बना था, राजनीतिक संगठन, नाम था सामाजिक न्याय मंच, नारा था उपेक्षित को आरक्षण और आरक्षित को संरक्षण। जी हां, Rajasthan में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा जाट आरक्षण की घोषणा करने के बाद अन्य पिछड़ी जातियों में जो कि आरक्षित जातियां थी उसमें एक असहजता की स्थिति होगी कि आर्थिक और सामाजिक रूप से सशक्त जाट जो कम्युनिटी है वो अब मूल ओबीसी का आरक्षण खा जाएगी। बहुधा ऐसे आरोप लगते भी रहे हैं। रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट आनी है, रिपोर्ट क्या कहती है ये देखने वाली बात होगी। लेकिन उसी समय आज से करीब 20 साल पहले सामाजिक न्याय मंच का गठन होता है। इस सामाजिक न्याय मंच ने 2003 का चुनाव लड़ा था और इस सामाजिक न्याय मंच के दो अगुवा हुआ करते थे। एक जिनका इस साल के शुरुआत में एक लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया, lokendra singh kalvi, और दूसरे Devi Singh Bhati, जिन्होंने हाल ही में एक बार फिर से BJP ज्वाइन की है। आज बात सामाजिक न्याय मंच की करेंगे, जिसने सुरेश मिश्रा, किरोड़ी सिंह बैंसला समेत कई बड़े नेताओं को शुरुआती मंच दिया था। और इस सामाजिक न्याय मंच की 2003 में परफॉर्मेंस क्या रही, ये Devi Singh Bhati जो है लगातार कोलायत से विधायक रहे हैं। 1977 में पहली बार विधायक बने और वो लगातार अलग-अलग पार्टियों से, वो जनता पार्टी से भी रहे हैं और BJP से भी रहे हैं विधायक। उसके बाद उन्होंने जब ये पार्टी की घोषणा कर दी सामाजिक न्याय मंच, तो इस पार्टी को अनकैटेगराइज्ड पार्टी का दर्जा दिया गया। जी हाँ, हमारे यहाँ पे तीन दर्जे होते हैं पार्टियों के, जिसमें राष्ट्रीय पार्टियां होती हैं। उस समय 2003 के चुनाव में छह राष्ट्रीय पार्टियां ने Rajasthan में चुनाव लड़ा था, जिनमें BJP थी, कांग्रेस थी, बसपा थी, कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी थी और कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी थी। और इसके अलावा शरद पवार की एनसीपी ने भी चुनाव लड़ा था। तो आज हम विश्लेषण करेंगे कि सामाजिक न्याय मंच ने वह चुनाव लड़के क्या पाया और क्या खोया। आपको बता दें कि एक सीट सामाजिक न्याय मंच की पहले ही चुनाव में जीत गए थे, Devi Singh Bhati कोलायत से जीते थे, और तीन सीटें ऐसी रही जहां पे सामाजिक न्याय मंच दूसरे नंबर पे रहा, यानी भरतपुर जिले की बयाना, लूणी जोधपुर जिले की और जोधपुर की ही फलोदी। और 16 सीटें ऐसी रही जहां सामाजिक न्याय मंच ने 10,000 से अधिक वोट प्राप्त किए। 25 सीटें सीधे तौर पे ऐसी रही जहां सामाजिक न्याय मंच ने मार्जिनल वोट से अधिक वोट प्राप्त किए। 2003 में Rajasthan से 14 पार्टियों ने विधानसभा चुनाव लड़ा था। इसमें से मैं जैसे पहले बता चुका, 6 राष्ट्रीय पार्टियां थी और 12 है स्टेट पार्टियां थी और बाकी जो है वो मान्यता प्राप्त दल थे। अब इस चुनाव में उनतालीस पॉइंट पचासी परसेंट वोट BJP को मिले थे। BJP ने एक सौ संतानवे सीटों पर चुनाव लड़ा था और जिसमें से 120 सीटें BJP ने जीती थी। BJP की 12 जगह जमानत भी जब्त हुई थी, जिसमें एक जगह सामाजिक न्याय मंच उसकी वजह बना था।
कांग्रेस ने किसी पार्टी से गठबंधन नहीं किया, कांग्रेस पूरी 200 सीटों पर लड़ी और 35.65 प्रतिशत यानी कि BJP से करीब सवा चार प्रतिशत वोट कम लेके आए। तो BJP, Congress, communist, Baspa, NCP जैसी राष्ट्रीय पार्टियाँ थी, वो चुनाव में 80 परसेंट वोट ले गई। इन पार्टियों के कुल मिला के एक सौ उनासी उम्मीदवार जीते थे। वहीं स्टेट पार्टियाँ जिसमें समाजवादी पार्टी थी, लालू प्रसाद की आरजेडी थी, जेडीयू थी, लोकदल थी, समेत कुल 12 पार्टियाँ थी, तो उनका, उनको करीब 5 परसेंट वोट मिला, 15 परसेंट वोट अदर्स के पास गया। पाँच विधायक भी स्टेट पार्टियों के बने थे। अब अनकैटेगराइज्ड पार्टियों में सिर्फ दो विधायक बन पाए, एक Devi Singh Bhati सामाजिक न्याय मंच से और एक लोक जनशक्ति पार्टी जिसके नेता रामविलास पासवान हुआ करते थे, उससे रणवीर सिंह हुड्डा विधायक बने। तो samajik nyay manch अपने उपेक्षित को आरक्षण और आरक्षित को संरक्षण वाले नारे को लेके चुनाव में उतरा और प्रत्येक वर्ग के चुनाव मैदान में कैंडिडेट उतारे, एससी भी थे, एसटी भी थे। तो ये मान्यता प्राप्त जो 16 दल थे ये कुल 3 परसेंट वोट ले पाए। जैसा मैंने बताया, राष्ट्रीय दल 80 परसेंट वोट लाए, स्टेट दल 5 परसेंट वोट लाए और 16 दल ऐसे थे जो मान्यता प्राप्त थे, अनकैटेगराइज्ड थे, जिनको निर्दलियों के बराबर काउंट किया जाता है, वो 3 परसेंट वोट पूरे चुनाव का लाए। इसमें से इन तीन में से सवा दो परसेंट अकेले सामाजिक न्याय मंच ने लिए थे। ये वही सामाजिक न्याय मंच था जिसने इस चुनाव में खेत सिंह राठौड़ और हरिशंकर भाभड़ा जैसे दिग्गजों का खाता समेट दिया। सामाजिक न्याय मंच ने पैंसठ सीटों पर प्रत्याशी उतारे, एकमात्र कोलायत जीते, लेकिन जिन सीटों पर चुनाव लड़ा वहाँ पे कुल मिला के करीब साढ़े छह परसेंट वोट लिए और इतने ही वोट बसपा को मिले थे चुनाव जिन सीटों पे बसपा ने लड़ा था। पूरे प्रदेश में samajik nyay manch को पांच लाख सात हजार सात सौ तीन वोट मिले थे। बड़ा गणित है, बड़ा अंक है। किसी भी नए गठित दल का एक बेहतर परफॉर्मेंस था, इसमें कुछ आ, कहा नहीं जा सकता। इसी दल आ, की वजह से रतनगढ़ से हरिशंकर भाभड़ा हारे, शेरगढ़ से खेत सिंह राठौड़ हार गए। इसके बाद वो कभी चुनाव मैदान में वापस परफॉर्म नहीं कर पाए। अगर अपन सीटों की बात करें तो गंगानगर जिले की पीलीबंगा सीट पर BJP का जो मूल वोट बैंक था उसमें से करीब साढ़े सत्रह हजार वोट samajik nyay manch ले गया। जो लूणकरण सीट है बीकानेर की, वहाँ भी BJP सामाजिक न्याय मंच के कारण हारी। यहाँ तो सामाजिक न्याय मंच का जो प्रत्याशी थे वो करीब साढ़े तैतीस हजार वोट ले गए। हरिशंकर भाभड़ा जो थे, जिनका मैं जिक्र कर चुका, वहाँ सामाजिक न्याय मंच के समुंदर सिंह राठौड़ चुनाव लड़ रहे थे और भाभड़ा लगातार दूसरा चुनाव हार गए। अठानवे में वो 377 वोट से हारे थे और यहां करीब एक हजार वोटों से चुनाव हार गए। तारानगर में 17,513 वोट लेके रतन सिंह राठौड़ ने BJP का पूरा मूल वोट बैंक यहां खींच लिया। BJP की सरकार बनी थी प्रदेश में, उसके बावजूद यहां पर BJP पांचवें नंबर पर रही। सादुलपुर, जिसको राजगढ़ भी कहा जाता है, कृष्णा पूनिया आजकल विधायक है वहां से, वहां 13.2 परसेंट वोट samajik nyay manch के रामनिवास ले गए, जबकि BJP तीन परसेंट वोटों के भी कम अंतर में चुनाव हारी। सीकर में भी ऐसा जो अंतर रहा वो राजेंद्र पारिक की हार का कारण बना। दांतारामगढ़ में बसंत मोरवाल की वजह से BJP हारी, यहाँ 12 परसेंट वोटों का अंतर था, लेकिन मोरवाल को करीब 15 परसेंट वोट मिले। नीम का थाना में प्रेम सिंह बाजौर जीते सिर्फ 205 वोट से, लेकिन samajik nyay manch का प्रत्याशी यहाँ 1000 के आसपास वोट ले गया था। आमेर में भी परिणाम इनकी वजह से बदले, samajik nyay manch की वजह से, और BJP का प्रत्याशी जो है वो यहाँ हार गया। कांग्रेस के लालचंद कटारिया साढ़े पांच हजार वोट से जीते, जबकि आमेर में दस हजार से अधिक वोट samajik nyay manch को मिले थे। बयाना जो सीट थी वहां ध्रुववीर सिंह प्रत्याशी हुआ करते थे, वो दूसरे नंबर पर रहे और कांग्रेस यहां तीसरे नंबर पर खिसक गई। करौली में सत्यनारायण सिंह खड़े हुए थे, वो चौथे नंबर पर रहे, लेकिन यहां कांग्रेस की जमानत जब्त हुई, कांग्रेस यहां पांचवें नंबर पर रही। यहां बसपा ने चुनाव जीता, BJP कांग्रेस दोनों हार गई। बूंदी जिले की हिंडोली सीट हुआ करती थी, वहां भी BJP का खेल जो है वो samajik nyay manch ने ही खराब किया। हिंडोली में हालांकि samajik nyay manch का प्रत्याशी अंतिम स्थान पर रहा, लेकिन मार्जिनल वोट से अधिक ले गया। नैनवा सीट पे भी BJP का प्रत्याशी अट्ठाईस सौ पचासी वोट से हारा, जबकि samajik nyay manch के राम सिंह को सात हजार से अधिक वोट मिला। वागड़ की चौरासी सीट पे भी samajik nyay manch के जो एसटी के लिए रिजर्व है वो अंतर इतना रहा कि जितने वोट samajik nyay manch। देसूरी की सीट जो कि दलितों के लिए आरक्षित है, वहां पे लहराराम सरगरा चार हजार वोट लाए, लेकिन कांग्रेस के नीरज डांगी 633 वोटों से चुनाव हार गए। ये वही नीरज डांगी है जो अशोक गहलोत के खास हैं और आजकल विधायक बनने के लिए आज तक कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं, जनाधार तलाश रहे हैं, परंतु सीएम गहलोत की कृपा उन पे हुई है और उन्हें राज्यसभा भेजा गया है। सिरोही सीट पर शिवगंज के प्रधान रहे दिलीप सिंह मांडानी, संयम लोढ़ा और कांग्रेस दोनों के तारणहार रहे और उन्होंने विधानसभा उपाध्यक्ष रही तारा भंडारी की हार सुनिश्चित की। जालोर की एससी सीट पर चौवालीस सौ उनचालीस वोट का अंतर रहा, तो यहाँ samajik nyay manch के गणेशी राम मेघवाल करीब साढ़े नौ हजार वोट ले गए। शेरगढ़ सीट जिसका मैं उल्लेख कर चुका हूं, वहां खेत सिंह राठौड़ भी चुनाव हार गए। यहाँ भी samajik nyay manch का प्रत्याशी जो है मार्जिन वोटों के अंतर जितने वोट ले आया। यहाँ बाबू सिंह राठौड़ का उद्भव हुआ BJP में, लगातार तीन बार विधायक भी रहे। लूणी सीट पर, लूणी की जो सीट है जोधपुर जिले की, पाली से सटी हुई, वहां जोराराम पटेल जो है, जोगाराम पटेल दूसरे नंबर पर रहे, बाद में BJP के बड़े नेता बने।
फलोदी सीट पे samajik nyay manch के प्रत्याशी जो प्रकाश छंगाणी हैं वो भी तैंतालीस हजार एक सौ छियालीस वोट लाए और दूसरे नंबर पर रहे वो, और वो BJP से करीब 5000 वोटों से हार गए थे। जायल, मकराना और नावा सीट पे भी मार्जिन वोट से अधिक वोट samajik nyay manch को मिले थे। तो कुल मिला के इस चुनाव में मोटे मोटे तौर पे BJP जो है वो samajik nyay manch के प्रत्याशियों के कारण 14 जगह आ रही, जिनमें कोलायत, पीलीबंगा, लूणकरणसर, रतनगढ़, तारानगर, सादुलपुर, दांता रामगढ़, आमेर, करौली, हिंडोली, नैनवा, लूणी, सिरोही और भोपालगढ़ की सीटें रही हैं। नुकसान कांग्रेस को भी हुआ है। कांग्रेस के जहां स्थापित बड़े नेता थे वहां कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा और रिजर्वेशन वाला इशू बड़ा इशू रहा। 11 जगह ऐसी रही जिसमें सीकर की सीट थी, नीम का थाना की सीट थी, बयाना की सीट थी, देसुरी की सीट थी, जालोर, शेरगढ़, जायल, नावा, मकराना और मुंडवा की सीटें कांग्रेस हारी या मार्जिनल वोट से ज्यादा वोट जो है वो samajik nyay manch को मिले। तो आपको बता दें कि पहले ही चुनाव में प्रभावी परफॉर्मेंस के बावजूद samajik nyay manch जो है वो आगे नहीं चल पाया। samajik nyay manch में प्रमुखतः काम करने वाले बड़े नेता महेंद्र सिंह भाटी के निधन के बाद Devi Singh Bhati और उन उनके जो साथी थे lokendra singh kalvi, सुरेश मिश्रा और ये टीम इस संगठन को आगे नहीं ले जा पाई और संगठन जो है वो वहीं खत्म हो गया। 2014-15 तक मुझे याद है कि यह संगठन रजिस्टर्ड हुआ करता था। अब इस संगठन का को डी रजिस्टर्ड यानी अनरजिस्टर्ड कर दिया गया है। तो ऐसे संगठन जो कि जनता की आवाज पे बनते हैं, जनता की नीड पे बनते हैं, रिजर्वेशन एक बड़ा इशू था, आज भी एक बड़ा इशू है। इसी संगठन की परफॉर्मेंस ने 14% आरक्षण का खाका तैयार करने में मदद की और इसी संगठन से निकले कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला, इसी संगठन के साथ बढ़कर निकले कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला ने एक बड़ा आंदोलन खड़ा किया और सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए एक बड़ा आधार भी तैयार किया। तो यह संगठन फिलहाल अब खत्म है, लेकिन 2003 के चुनाव में इसकी भूमिका खासी महत्वपूर्ण रही थी। Rajasthan की राजनीति से जुड़ी खास खबरों के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360।